नमस्कार स्बागेत आप सभी काप देख रहे हैं एबीपी गंगा आपके साथ मैं हूँ राजीव घौंडियाल यूपी सरकार की मंत्री कमल रानी का निधन हो गया है कानपूर उनका पार्थिव शरीर जागा इस बीच में एक बड़ी जानकरी आपको देवें कानपूर उनक यह जानकरी देदे हैं कि तीन मई उन्निस तो अठावन को जन्मी और एक छोटे मिलकु छोटे इस तरसे शुरुभात करने वाली अपनी जीवन के राजनीतिक सफर के शुरुभात करने वाली और कैबिनेट मिनिस्टर तक आपाद उन्होंने हासिल किया अपने शपना अप कमल लानी वरून का निधन हो गया है और हम इस वक्त उनके बर्रा इस्तित आवास पर मौजूद है और अगर कमल लानी वरून के व्यक्तित की बात की जाए तो वह कानपूर में बहुत जादा सुलब थी और हर किसी से वह मंत्री और विधायक होने के बाद भी बड़ी आसानी से मिलती थी इसी घर में वो अकेले रहती थी और उनकी जो एक बहु है वो साथ में रहती थी जैसे ही लोग को जानकारी मिली है वैसे ही लोग जो है वो यहां पर उनके घरों पर पहुंच रहे हैं और उनके जो बहु है उनकी जो भांजी है उनको सांतवाना देने के लिए सांतोना देने के लिए हैं पहुंच रहे हैं हलाकि अभी जिस तरह अगर गटना की बात की जाए तो कुछ दिन पहले ही उनकी जो रिपोर्ट है वो कोरोना पॉस्टिव आई थी जिसके बाद लखनौ में एड्मिट की गई थी और जो उनके घर के सदस्ट हैं उनका कहना है कि सबकुछ ठीक ही था अचानक से आज पता चलता है कि उनकी देथ हो गई है और यहां आप देख सकते हैं कि जो घर के लोग हैं वो मौझूद हैं उनकी जो बहू है अनीता जी उनकी से बात करते हैं मैं आपको कब जानकारी हुई और क्या बात हुई थी आकरी बार आपकी चेक अब के लिए भेजा गया तो वहां उनको जाच में निकला आया हलका सा निकला था फिर उनकी बेटी को भेजा हमने उड़ा जाई है उसने गए तो वहां पर वो थोड़ा सब्सक्राइब था तो उनको पंदरा दिन से वहीं थी और कल दो दिन चार दिन तक तो बराबर ठीक रही है खाना प्मीना तीनों टाइम जा रहा था वहीं से लखनू से खा रही थी फल फलूट खा मंगा रही थी खुद फोन करके मंगा रही थी लेकिन कल दो वज़े से तब यह तुमकी गड़बा उनको फिराइस में डाल दिया फिर थोड़ बाद ख़बाद खबार कई सब्सकती थी वो संश्कती है हमारे सब हम सब के है तो हम नेता की तरह नहीं मिल रहा है में सबको देखना यज्वा है सब के जलिए काम करना सब के लिए सब कुछ करना है तो सबको देख थी है कभी उनों नG comeback paste करhoven Yardau 52. जाता है कि घर का जो आप महुंद देख सकते हैं कि पूरे परिवार पर एक दुखो का पाहर टूटा है और सब लोग जो है वो परसान है उनका कहना है कि बहुती सुलब थी आसानी से सबसे मिलती थी वह अपने आपको नेता मंत्री नहीं समझती थी हलाकि जब उनके देथ हुई है उसके बाद जो उनके परजन है उनका कहना है अंतिम संस्कार जो है वो कानपूर के भारो घाट में किया जाएगा लेकिन कोविट प्रोटोकाल को फालन करते हुए अब देखना यह है कि कब तक सो यहां पर पहुशता है और किस तरह पूरी अं अर्थिव शरीर कानपूर पहुँचेगा और चूंकि कोविट प्रोटोकॉल किता है तो उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा तो यह किस तरह से होगा कोविट प्रोटोकॉल क्या कहता है अंतिम संस्कार के से होता है कौन-कौन अभी कानपूर पहुँच चुका है जी पिल्कुल राजीव आपको बताना चाहूंगा कि अगर पूरे अभी की अपडेट की बात की जाए तो अभी उनका सौच जो है वो लखनौ से कुछ समय बाद चलेगा क्योंकि जो उनके परजन है उनके लगातार जो लखनौ में उनकी बेटी और उनका दामाद मौजूद उनसे बात हो रही है तो उनका कैना है कि कुछ समय बाद वहां से जो पार्थिव शरीष है वो कानपू के लिजर आएगा हाला कि घर आएगा या नहीं आएगा इसके बारे में भी अधिकारी पुष्टी नहीं हो पा रही है क्योंकि कोविट प्रोटकॉल कोई फालो करना है क्योंकि कोरोना पॉस्टिव थी वो लिहाजा उसको लोगों से दूर रखना उसका फिर अंतिम संस्कार करा जाएगा लेकिन अभी जो जानकारी मिल नहीं उसके अंसार ये है कि लखनव से चलने के बाद जो पार्थिव शरीष है उसको पुलिस लाइन लाया जाएगा जहा है कि घर पर भी काफी जो लोग है वो आ रहे लगातार जो उनके परज़न है वो यहां पहुंच रहे हैं और जो उनके परिवार के लोग हैं सद्श हैं तो वो इस शेत यानि बर्राचार से उन्होंने सभासधी का चुनाव लड़ा था और भारती जंता पार्टी से उन्होंने चुनाव लड़ने के बाद भारती जंता पार्टी के एक जमीनी कार करता थी और उसके बाद पार्टी ने उनके पर भरोसा जताया और उनको सांसधी क गाटमपूर जो पहले एक लोग सभा सीट हुआ करती थी घाटमपूर वहाँ से सुरक्षिश सीट थी वहाँ से इनको मौका मिला और उन्होंने अपने आको सित किया उसके बाद आप समझ सकते हैं अंदाजे लगा सकते हैं कि एक सभासत जो है वो एक काइबनेट बंतिर के प 8 लूफ रहे हैं उनके चाहनेवालों की भावनाई ज्रूडी होती है वो आना चाहते हैं इस वक्त हम देख पारें कि भीडыл में उनके घर के बाहर क्या और लोगों के आने की संभाभने, इसके मदेनेजर, क्या पोलिसिया, बंदूबस तॉह पर ज्यादा क्या क्या जिरी आपको बताना चाहूंगा क्योंकि काफी लंबे समय से लखनों में ही एडमिट थी और वहीं उनका इलाज चलना था और अभी जब वहाँ से पार्थिव सरीर उनके परजन है वो लेकर कानपूर के लिए आएंगे और उनका जो अंतिम संस्कार भाहरोगाट होना है तो अभी क जो पार्थिव सरीर है वो खोला नहीं जा सकता है क्योंकि पूरी दर्जा सील करके वहाँ से दिया जाएगा और प्रोटोकॉल को जो पालन करना होगा लिहाजा कानपूर की अगर जो उनके घर की बात की जाए तो यहाँ पर लोग जरूर आ रहा है लेकिन वो अपने आपक की प्रकिया है वो सुरू है लेकिन जो भी जानकारी मिल लई है कि उनका जो सरीर है वहाँ से आने के बाद सीधे पुलिस लाइन जाएगा उसके बाद भैरो घाट में उसका अंतिम संसकार होगा लेकिन क्योंकि कोविड प्रोटोकॉल है और लोग जो है वो जागरूख है अंतिम दर्सन करना चाहते हैं क्योंकि बहुत ही जमीनी नेता थी और बड़ी यही आसानी से लोगों को मिलती थी लिहादा लोग जो है वो घरों पर आने का प्रकिया जो है वो सुरू हो चुकी है अभी कोई बड़ा नेता या बड़ा कोई मंत्री यहां पर नहीं आया है लेकिन अंतिम संसकार में जरूर वहां मौझूद रहेगा और यह कुछ दिर बास साफ हो जाएगा कि कितनी समय बाद जो पार्थिव वहां पर मौझूद है दूसरे तरफ उनका पार्थिव शरीर कानपुल लाया जाएगा और भेरो घार्ट में बताया जा रहा कि वो अगे बढ़ना है आज दिल्ली अमर सिंग का पार्थिव शरीर पहुंचेगा ये भी एक बड़ी जानकारी आपको देदें राज्य समास्त और पूर्व समाजवादी पार्थे के नीथा अमर सिंग उनका पार्थिव शरीर करीब साढ़े तीन बजे पहुंचेगा साढ़े अंतिम संस्कार हो सकता है अमर सिंग सिंगापूर के एक अस्पडल में उनका निधन हो गया है और अब उनका पार्थिप शरीर भारत लाया जागा साथे तीन बज़े बता जागा कि खरीब उनका पार्थिप शरीर एक विशेश विमान के जरीए भारत लाया जागा अन्तिन संसकार कल हो सकता है तो एक लंबी आत्रा रही अमर सिंग की लेकिन आखरी वक्त में गुम्नामी में खो गए थे इस बीच में आपको ये भी जान करें जाते हैं कि मार्च महीने तक में तक यापवाइं भी उड़ी थी कि मुलाम सिंग का अमर सिंग का निधन हो गया लेकिन इनी खबरों का इन तमाम वक्त महाँ को उन्होंने खुछ खंडंग किया था और अब उनका निधन हो गया है सिंगापूर के एक अस्पताल में उनका निधन हो गया चले बात करते हैं सकल काज रामराज की पाच अगस का दिन बेहत करीब ऐसे में पूरी अयुध्यान अगदी को दुलहन की तरह सजा जा रहा है चपे चपे पर सुरक्षा के कड़े इंतिजाम के गया है पाच अकस के इंतिजामों को पाच तस्वीरों के जलिए हम दिखाते हैं भूमी पूजन पर भव्य तैयारिया है पूजा पाड़ी शुरू हो गया है दुलहन की तरह आयुध्या को सजा गया है और कहीं पर भी ऐस है कि कोई कमिया छोड़ी जा रहे हो दिवारों से लेकर सड़क से लेकर घर घर से लेकर लूग घरूं के भीतर अपनी साजों सज्जा कर रहे हैं देए जला रहे हैं तो बाहर आयुध्या को रंगा जा रहा है सुरक्षा की पुखता इंतिजाम है और दूसरी तरब मंच को होगा और मुख्यमंत्री एक बार फिर से तैयारियों को देखेंगे चूंकि आज काबिनेट मिनेस्टर को निधन हो गया इसकी वज़े से उनका आयुध्या का दौरा रद हो गया है फिलाल उनको आयुध्या आना था लेकिन आयुध्या में अब भजन गुन गुनाने लग पूरी आयुध्या नगरी को साफ और सुन्दर बना जाए रहा चाका चाका भगवान राम की तस्वीरे भी आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन एबीपी गंगा को वो एक्स्क्रूसिव तस्वीर मिलिए जहां पर पीम मूदी बैठेंगे और भूमी पूजन का करक्रम होगा ये देखे तस्वीर भूमी पूजन के लिए बना गए मंच की एबीपी गंगा आपको ये एक्स्क्रूसिव तस्वीरें दिखा रहा है यही पर आज से तीन दिन बाद यानि की पाच अगस को भूमी पूजन का करक्रम होगा आप अगर अभी से देखेंगे तो पूजन के वज़ा से कारक्रम में किसी तरह का खलल ना पड़े इसलिए ये विशेश टेंट लगा गया है कुरसियां देखेंगे आप अगर तो कुरसियां ऐसे रखी गए हैं कि सोशल डिस्टेंसें का आराम से यहां पर पालन किया जा सकते यानि कि उच्छी दूरी पर य मंद्री नरेंद्र मोदी भी आएंगे हनमान गड़ी मंदर सिर्थ यग्य शाला में पिछले आज सालों से लगातर यग्य भी हर दिन किया जाता है और यह यग्य इसलिए किया जाता है कि मंद्र निर्मार में कोई देखन बाधा ना है और हम जब मंद्र नरेंद्र मोदी भूमी पूजन के लिए आ रहे हैं तब ही इस यग्य शाला में यग्य लगातर किया जा रहा है यह यग्य इसलिए भी किया जाता है मंद्र बनने तक कोई भी देखने कोई भी बाधा ना है बिगत लगातार दो हजार बारा से हम लोगों ने संकल्प किया था भब से राम जड़म भूम निर्मां सयोग मंच के तत्वाधान में हनमान जी महराज की हनमत यगिशाला है जिस कुंड में बैठे हैं हम लोग का संकल्प था भगवान से राम की जर्म भूम पे भव दिव मंदिर में किसी भी प्रकार का विग्ण बाधा ना आए इसके नाते नवगरा की लकड़ी से आज रविवार है ये मदार की लकड़ी है और इस से हवन हम लोग कर रहे हैं उद् स्रुत्त में एक भी दिन तूटा नहीं है करी तो इसके नाते आचार जी को सादुबाद धन्वाद आपको कोट कोट आभार आप यहां आए और इस चीज़ को आप देश दुनिया को दिगाईने ये संकल्प दो हजार बारा में हम लोगों ने लिया था हम लोग जब मांग कर रहे थे की डे टूदे सुनवाई हो तो इसके नाते हम लोगों ने विचार किया कि नवगरा से नौगरा की लकड़ी से रोज अलग-अलग दिन के हिसाब से लकड़ी होता है आज रभिवार है, मंदार की लकड़ी है इससे कर रहे हैं इसके नाते कि सारे ग्राशांत हो और भप दिप मंदिर में किसी भी प्रकार का विख्णबादा उत्पन नहो हनमानगडी से जुड़े कुल छे महंतों को भूमी पूजण में शामिल पूले निमंतर न मिला है इनको किनको मंदिर के भूमी पूजण के लिए निमंतरन मिला है अहनमानगड़ी में हमारे जो गदी नशीन है फ्रेमदाजी महाराज उनको मिला है वो असल में इस परिसर से बाहर नहीं जा सकते हैं तो इसके नाते वो नहीं जाएंगे निर्बानियनी अकाड़ा के श्रीमहंत धरमदास जी महराज को मिला है निर्बानियनी अकाड़ा के महासचिप गौरी शंकरदास जी को मिला है भासपा के पूर्व जिलाध्यच महंदमन महंदास जी को मिला है बीजेपी के पूर्व महानगरपाल का उपाध्यच रामकुमार दाश जी को मिला है और आपका भाई राजुदास जी को भी निमंत्रन विला कि अभी तक आडवानी जी तो आज दो तारिक है अभीवक्त है हो सकता है संगठन का क्या भाव है क्या उद्देश है मुझको तो नहीं लगता को नहीं क्यों हो सकता है बुजुर्ग ज्यादा है क्योंकि कुरोणा संक्रमन भी चल ला है तो बच्चों और भूजुर्गों को नहीं निकलना इसके नाते भी नहीं दिये होगे लेकिन मुझको उमीद देंगे बुलाएंगे जरूर पांच अगस को रामन्दे नमान के भूमी पूजन के दिन पूरे देश में उत्सव और दीपावली मनाई जाने हैं मठ बंदिरों और आश्रमों से लेकर घरों तक में दीपक जलाय जाने हैं दीप जला कर रौश्णी करते हुए दीपावली मनाय जाने की तयारियों में रौश्गारी के इस दौर में कुमहारों को भी काम मिल गया है वो दिन जो हैं बताए जाना है कि दिन रात दीए तयार करने में जोट गए हैं प्रियांग रात से समवादा था मौमद मोहिन की ये रिपोर्ट आप देखे है पांच अगस को यहुद्धा में राम मंदिर का भूमी पूजन होना है उस दिन पूरे देश में उत्सो मनाये जाएगा घर घर दीवाली मनाये जाएगे शाम के वक्त सभी जगहों पर दीएच सजाए जाएंगे और बिल्कुल उसी तरह से माहौल बनाये जाएगा जिस तरीके से दीवाली पर होता है तो दीवाली मनाये जाने की तयारियां शुरू हो गई हैं बाजार सच गए हैं हलांकि कोरोना की वजब से बाजारों में सन्नाटा था लेकिन कम से कम दिये का बाजार में रौनक आ गई है इस वक्त हम मवजूद है प्रयाग राज के अलोपी बाग बाजार में यहां यहां आप देख सकते हैं कि बाजारों में खासी चहल पहल है, दुकानों पर दिया खरीदने वालों की भीड है, हर कोई दिया खरीद रहा है, लोग अभी से तैयारियों में जुट गए हैं, पहले लोग चाइनीज सामानों का इस्तेमाल कर लेते थे, चाइनीज मुम्बतिया जलाते थे, चाइनीज धिये का इस्तेमाल करते थे, लेकिन चूकी इन दिनों चियाइना से रिष्टे खराब हैं, इसलिए लोग चीनी सामानों का वहिशकार कर रहे हैं, लोग मिट्टी के दिये खरीद रहे हैं, दुकानों पर खासी चहल पहल है, खासी भीड़ भाड़ ह इस से कुमारों को जहां रोजगार मिल गया है वहीं मिट्टी का कारोबार मिट्टी के सामान बनाने वाले दुकानों दुकांदारों के चहरे भी खेल गए हैं उनकी दुकानों पर खासी चहल पहल देखने को मिल रही है लोग दिये खरीद रहे हैं इस वक्त आपको तस्वीर दिखाना चाहेंगे ये देखिए हाथ में दिये लेकर लोग खड़ें जरा भाई साव ये अपने दिये दिखाईए और थोड़ा सा आगे आ जाईए आप भी ये बताइए कि आप दिये की खरीदारी कर रहें इतना धेर सारा दिया आपने क्यों खरीदा है किस मौके पर इसका इस्तेमाल होगा व्लोग भ्वान नांके पावन फ़लक्ष्पे जो अपने घर आ रहे हैं इसवपलक्ष में खरीदे हैं और हम लोग आश्नम वासी हो में पूरह आस्रम मैं धिया को जलाने का हम लोग करेंगे इस उपलक्ष में हम लोग ये ज़ कर लो हो और बने sih के लें हैं concerns को हैं तो हां दो सब्सक्राफ से में बहुत पूजन है तो इसके लिए जा नहीं सकते हैं तो इसके लिए गर पर ये अपना दिया जाला के उसका स्वागत करेंगे कई दिन है लेकिन पहले से ही आपने तैयारियां शुरू कर दी जी हम लोगोंने बहुत पहरे से पांच दिन बचें तो तैयारी करने में दो चार दिन तो लगेंगे जी ना सर का काम बढ़ गया है कैमरा में रोहिष्षी वास्तों के साथ मुहम्मद मौहीन एबीपी गंगा प्रयाग राज पांच अगस को होने जारे भूमी पूजन के लिए तीर्थ स्थलों के मिट्टी और नद्यों का जल भेज़े जाने का सिलसल लगाता जारी है संगम्रगवी प्रयाग राज के जिस तीर्थ स्थल शिंग वेरपुर धाम में हुए यग्य की वजह से भगवान राम का जन्म हुआ बहां की मित्ती और गंगा जल भी आयुद्या भीज दिया गया है गंगा जल को कलाश में भरकर आयुद्या रवाना किया गया है इस मौके पर शिंग वेरपुर धाम में विधी विधान के साथ पूझा अर्शना की गए और साथे गंगा मईया की विश्य इशार्थी बे हुए इस खास मौके पर कई धर्मा चाली और तीस पूरोहित मौझूद थे धार्मिक मानेताओं के मुताबिक श्रिंग वेरपुर में श्रिंगी रिशीद वारा किये गए पत्रेष्ठी यग्य के वचा से है भगमान राम का जंद हुआ था